Hi everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी Condensed milk की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही इजी है और खाने में बहुत ज़्यादा यम्मी लगता है। जब भी हमें कुछ बनाना होता है, मिठाई, आइसक्रीम, केक, तो हमें सबसे पहले ज़रूरत पड़ती है Condensed milk की। और बाज़ार से बहुत महंगा आता है। क्यों ना घर के ही सामान से हम थोड़े इंग्रेडिएंट्स में इसे घर में बनाएं। और इसे बनाने के लिए सिर्फ तीन सामान चाहिए होंगे और बिल्कुल बाज़ार जैसा milkmaid बना के तैयार करेंगे हम। और इस Condensed milk को घर में बनाना आसान भी है और सस्ता भी पड़ता है और एक बार बनाएंगे और पूरे महीने स्टोर करके रख सकते हैं। और इसे बनाने में बहुत थोड़ा समय लगता है और ये बहुत बढ़िया बन के तैयार होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमने क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स लिए हैं इसे बनाने के लिए। तो सबसे पहले हमें चाहिएगा दूध। तो यहाँ पे मैंने एक गिलास दूध लिया है। ये दूध भैंस का है, आप कोई भी दूध ले सकते हैं, पैकेट वाला या फिर गाय का। और इसका हम नाप से मेजरमेंट करें तो तीन सौ ग्राम के लगभग दूध है। और यहाँ पे मैंने सौ ग्राम के लगभग चीनी ली है। और कटोरी से मेजरमेंट करें तो ये थोड़ी सी खाली है एक कटोरी से। और ये थोड़ा सा खाने वाला सोडा लिया है, जिसे हम छोले या फिर राजमा में यूज करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम एक मोटे तले की कढ़ाई ले लेंगे। आप कोई भी मोटे तले का बर्तन ले लें। तो यहाँ पे गैस ऑन करके दूध डाल देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे। एक उबाल आने तक मीडियम टू हाई गैस का फ्लेम रखेंगे और जैसे ही एक उबाल आ जाएगा हम गैस का फ्लेम कम कर देंगे। तो इस तरह से लगातार चलाते हुए इसको पकाना है। दूध में एक उबाल आ गया है। यहाँ पे गैस का फ्लेम कम कर देंगे और इसमें अब हम चीनी डालेंगे। ये मैंने चीनी डाल दी है इसे और अब इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे जब तक ये दूध आधे से भी कम ना हो जाए, जब तक इसे ऐसे ही चलाते रहेंगे। और इसे पकाने में कम से कम दस से पंद्रह मिनट लगेंगे। तो इसे इसी तरह से लगातार चलाते हुए पकाना है और ये धीरे-धीरे कम और गाढ़ा हो जाएगा। तो इस तरह से चलाते हुए मुझे दस मिनट हो चुके हैं। तो दस मिनट बाद देखिए दूध हमारा काफ़ी हद तक कम हो गया है और ये गाढ़ा भी होने लगा है। तो इसे और गाढ़ा करना है, कम से कम पाँच मिनट और लगेंगे। तो इसी तरह से लगातार चलाते हुए इसे हम पका लेंगे। तो इसे लगातार पकाते हुए पूरे पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब इसकी कंसिस्टेंसी देखिए आप, बस ऐसा ही हमें चाहिए। और इसकी थिकनेस देखिए, बस इसी तरह का Condensed milk चाहिए। और इसे बहुत ज़्यादा भी गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि ठंडा होने के बाद भी अपने आप ही गाढ़ा होने लगता है। तो देखिए मैं एक लाइन ड्रॉ करके दिखा रही हूँ, बस इसी तरह का टेक्सचर चाहिए। बस अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे।
और अब हम इसमें डालेंगे सोडा, बेकिंग सोडा, और इसे भी हम मिला लेंगे। ये दो चुटकी मैंने सोडा डाल दिया है और इसे अच्छे से मिला लिया है। और मिलाने के बाद इसको ऐसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे थोड़ी देर ठंडा होने देंगे। ये देखिए इसका टेक्सचर देखिए कितना बढ़िया टेक्सचर आया है इसका, और बाज़ार से भी बहुत बढ़िया बन के तैयार हुआ है। और आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। मैंने इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है और अब मैं आपको पास से इसकी कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ। देखिए कितना बढ़िया टेक्सचर आया है और बाज़ार से भी बढ़िया बन के तैयार हुआ है। आप इसे एयर टाइट डब्बे में एक महीने तक स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं। अगर आपका condensed milk पतला या गाढ़ा हो जाए तो हम उसे ठीक कर सकते हैं। पतला हो तो उसे थोड़ा सा और पका लें और गाढ़ा हो तो उसमें थोड़ा सा दूध मिला लीजिए। एकदम परफेक्ट condensed milk बनके तैयार होगा। आप इसे किसी भी sweet डिश में यूज कर सकते हैं। बहुत ही ज़रूरत पड़ती है इसकी किसी ना किसी मिठाई में। तो आप बाज़ार से लाने की बजाय घर में इसे बनाकर तैयार करें और बाज़ार से सस्ती भी पड़ती है। तो लीजिए, एंजॉय कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।